हेलो बच्चो वेलकम तो दिस चानेल कैसे हो आप आज हम लोग डिसकस करने वाले हैं चैप्टर 12 देट इस साउंड ओके तो पहले एक क्वेश्चन आता है कि साउंड क्या है ठीके हम लोग जो यहां पे वर्ल्ड में रह रहे हैं यह यह दैट इस देट वाल इस फूल अफ सा साउंड हम लोग को सुनने मिलता है ठीक है हुमन बार्ट्स एनिमल वेहिकल्स मेशीन केलिविशन सेट मूजिक सिस्टेम एन एन सो ओन ऑफ वहां तरह चीज का जो साउंड है वो साउंड हम लोग को सुनाई देता है ठीक है जो हम लोग यह बात कर रहे हैं यह फी एक इस चैप्टर में हम लोग बैसिक वेली जानने की कोशिश करेंगी किसाउंड कैसे जनरेट होता है ठीक है एक साउंड का हम लोग कैसे प्रोपागेट करते हैं साउंड जादा होने से क्या होता है साउंड कम होने से क्या होता है सभी के वादे में हम व प्लेजन ओके और लोग ऐसाइज यहां पीडिया गया है ठीक है कि टकर इलमारें यहलेवती सवांट दूबएं सब्सक्राइब सबते ना सुन रहा किस टाइब का किस किस का का सुन शुने हो सभी प्लेसिंट सउन्ध है या प्लेसंट कर सकता हो ठोगी सभी साउन जो है वह प्लेसेंट सा terrific करता है ठीख पर कुछ-कुछ सांफ विन्दों को बहुत मतलब प्लेज når शुट तेके, science recognizes sound as an integral and essential part of nature, okay, it is important therefore to try to understand its various features and properties, this basic concept concerning sound are the causes of generation sound, reasons for the difference in sound from different sources, mechanism of propagation of sound, which we have talked about, propagation of sound from one place to another, mechanism of hearing of sound by human ears, कैसे हम लोगों सुना ही देता है, एक sound तो प्रड्यूस हो गया, पर हम लोग सुनते कैसे हैं, birds कैसे सुनता है, animals कैसे सुनते हैं, यह सभी के बादे में हम लोग डिसकस करेंगे, so sound and vibration ठीके, तो यहाँ पर एक चीज तुम लोग देख सकते हैं, जो जो हम लोग गिटार बजाते हैं ना, उसका जो string होता है, वो हम लोग क्या करते हैं, string को हम लोग hit करते हैं, उसकी वज़ए से sound generate होता है, हम लोग जो डफली है जो drums है, या डफली है, उसको हम लोग क्या करते हैं, hit करने की वज़ए से, क्या होता है, sound generate होता है, तो sound generation का main funda है, vibration, किसी भी चीज को अगर हम लोग vibrate करते हैं, जो मान लोग एक वैर है ना, जो हम लोग हर्मोनियम बजाते हैं, हर्मोनियम में क्या होता है, यार जो है, वो भाइब्रेट करता है, उसकी वज़ए sound होता है, तो sound produce होने का, एकदम basic funda क्या है कि, वो किसी भी चीज को vibrate होना, किसी भी चीज भी चीज होता है, उस चीज से sound निकलता है, तो therefore usually they say that sound is a form of energy which produces the sensation of hearing in our eyes, okay, जो जो एक energy produce होता है, वो क्या है, हमरा जो एर में जो एक hearing का sensation परता करता है, that is called the sound, sound कैसे produce होता है, we can therefore think vibration as the basic cause of all sounds, सभी चीज का basic cause क्या होता है, sound का जो है, that is vibration, यहाँ पर कुछ activities दिया गया है, जो तुम लोग करके देख सकते हो, यह एक तरह है, जो और guitar जो है, violin जो है, सभी में क्या होता है, जो guitar, violin, जो guitar होता है, violin होता है, एक तरह होता है, यहाँ पर जो duffly है, वह हम लोग को क्या होता है, कि जो उसका जो, जो layer है उपर, को हैं पर जहाँ होता है, वेज़ए से ऊसका जह जो vibration होता है, तुम लोग को sound सुनने में रहनता है, थेख इख Abb Rubrass, helps us to realize that the basic cause of all sound is vibration so vibration होने से sound produce होता है next is यहां पर कुछ instruments का नाम दिया गया है देखो flute तो किस पार्ट वो भाइब्रेट होता है फ्लूट में जुसको अंदर का जो एर है वो भाइब्रेट होड़ा है घर कौन से फ्लूट में वीदिए रहर क्र लूट है हम लोग drink को hit कर रही है इस्टरिंग को हीड है यहां पर झाल चीज है जो बड़ा सा जो एर अंदर का यार भी भाइब्रेट कर रहा है है ठीक है ड्राम क्या है उसका जो उपर का जो मेंब्रेन होता है वो भाइब्रेट करणा है जलतरंग में क्या होता है जो हम लोग हिट करते हैं जो पॉट होता है पॉट हिट करने से उसका जा अंदर का जो पानी है वो ही वो भाइब्रेट करता है सितार हर्मोनियाम ओके संतो एंधोर सभी में किया होता है आशीज साउन्ड प्रडूस भायोगों से साउन्ड प्रेटूस करते हैं लोग में लोग के अंदर भी एक चीज को चीज है जो ये संद परॉडूस होता है ठीक है तो एसे ह। हवं anymore फ्रेंड और प्रेंश का संदें तो संद कैसे सुनते यान संदे है तो इनर्जी हो एक मेंब्रेन उसमें फाइब एनर्जी हिट करता है वह पाइब human body system that helps us to produce sound हमाडे गले में एक वाइस बॉक्स होता है उचकी वज़ा से हम लोग साउंड प्रडूस करते हैं ठीक है दा वाइस पॉकल कॉड्स यहां पे देखो विंड पाइप है दो विंड पाइप के ऊपर में वोकल कॉड्ड लगा हुआ ठीक है ओपेन और क्लोस ठीक है व जिसके अंदर से एर या किया होता है पास कर सकता है तो हमना लंग जो है उसमें फोर्स पाइदा करता है यार के फूर्स यार करता है तो वो जो तो एसलीट है ना वो भूकल कोड जो है वो वाइब होता है इसकी वजासे साउन प्रडूस अगर है दलान फोर्स प्रड थूट तो दशीप बेवीड गॉकल कोड इन दिस मेक्स आप जब अन प्रडूस अंड रहते हैं वोगल कोड तो यह तो इसकी वजा से जो है human body में sound produce होता है do you know में देखो यहां पर क्या है the vibration produced by our vocal cords get converted into speech with the help of the tongue okay the noise the nose and the lips speech is the production of that sound that has a definite and clear meaning to us यहां पर vocal cord से तो आवाज तो जनाइट होड़ा है पर टांग लीप नोज इसकी वज़े से हम लोग उसका एक form देते हैं जो हम लोग को मतलब words form करते हैं sentence form करते इसे form करते हैं irregular sound को मतलब उसके उसकी वज़े से तो होकर हम लोग ऐसे sound produce कर देंगे तो बात तो नहीं होगा ना sentence कैसे पैदा होगा तो इन सभी चीज़ से हम लोग उस sound को एक प्रपर फॉर्म देते हैं sound produced by animals यहां पर बहुत कुछ चीज़ का जो एनिमेल्स है ना सभी चीव सभी एनिमेल्स का है character Şu sound Hi connect type logo जैसे कि लॉंञर करता है तो सुनके हम लोग को णेर्दा ऐसांड करता है तो उस sound को सुनकर हम लोग दूर से हम लोग सब्सक्रों है जाए और ही अप्र यह मैं आद क्या है था के तो यहां विHE को birds में क्या है voice box है हम लोग बात में पड़ेंगे तो वोकल कॉर्ट few animals में होते हैं वोकल कॉर्ट when dog barks cat muse horse knights okay lion roars cow cow mouse they all are using vocal cords सभी जो अनिमल से vocal cords से sound निकलते हैं birds have a ring of cartilage called cynics in their wind pipe they use in their voice box to produce their characteristic sound this characteristic sounds is a judging or unpleasant one it in case of bird like crow but it is pleasant and soothing in case of like a coel okay parrot okay moena to your birds होते हैं सभी birds का जो sound है वो pleasant नहीं होता है crow का sound के सब बहुत ही हम लोग इरिटेट करता है पर बहुत सारा का birds होते हैं जिसका sound बहुत ही मतलब सुरीला होता है ठीक है bees makes their characteristic sound vibrating their wings rapidly नहीं इंसेक्स होते हैं मॉस्क्यूटो ओके बीज यह अमरा जो पंखा है ना जो वीन्स है उसको जोड तरह से वाइबेट करता है वाइबेट करने से क्या होता है एक साउंड पर्डूस होता है एक साउंड पर्डूस होता है बढ़के वह फुला देते हैं तो उसकी वाज़ा से साउंड जनाट होता है वी डास्रीलाइज डावर्ड ऑफ साउंड इस रियली डाइवर्स एन अमेजिंग वन बहुत तरह का साउंड अमड़े चारो तरफ होते हैं बहुत तरह का साउंड ऐसा नहीं कि एक टाइप का सा यहां यहां पर बीच में साउंड को यहां जाना पड़ेगा ना तो प्रोपागेट कैसे करते हैं वह हम लोग यहां पर देखेंगे तो यहां पर एक चीज़ देखो जो मून है मून में तो एक्मोस्पिया उतना नहीं है तो हमारे जो अंतरिक्स में बहुत सरके करने करने के लिए एक मीडियाम होना जरूरी है तो एक मीडियम होने से वह साउंड क्या करते है प्रोपागेट करते है ठीक है अप्रव मीडियम का अलग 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 तो इस प्रवा करने करता है यह तो प्रपागेट करते है तो है तो हमारे जो हमारे तरह आप नहीं पहुत साउंड जाने कम फिल्पागेश्ज पर्फेशा है सब्सक्राइब करेंगे यहां पर एक पाइप दिया गया है और यहां पे बेल को तुम अगर साउंड करोगे तो उसमें साउंड आएगा जो जार जो एंदर नहीं होगा तो यह साउंड हम लोग नहीं सुनाई देगा ठीक है तो इसके बससे हम लोग यह कंक्लूड कर सकते हैं कि साउंड को प्रोपागेट होने से कोई भी एक मीडियम हम लोगों को चाहिए ठीक है यहां पर बहुत तरह का अक्टिविटी से हम लोग कर सकते हैं साइंटिस्ट अना अबल तो मेजर तस्पीड आफ साउंड त्रू एयर अस वैल अस गैसे त्रू वाटर अस वेल अस लिक्विड श्पीड आफ साउंड तू एयर इस अबोटी 30 मिटर पर सेकंड वैरत इस स्पीड तू वाटर इस दो वाटर इस दो फिफिटीन हंड मिटर पर सेकंड तो साउंड अस प्रोपागेट करता है तो देंसर मीडियम में साउंड ज्यादा मतलब स्पीड से प्रोपागेट करते है और मैं वाटर मिडिया में growing Poland अब पारिभ होते है त्रेन आएवह दूर सेब्द होत иг है क्यूंकि जो साउंड जाप में है तो जल्दी आ जाता है तो फिर हम लोग सुना अ मिडियम में यहां पर देखो क्या है प्रिशेज़ी मेजर्मेंट शोज़ाद सब्सक्राइब तो सबसे ज्यादा सपीट के कहां कि है सॉलीड में उससे कम क्या है कि पहले का इसके बाद लीकुइड उसके बाद गैस ठीक है लाइट प्रोपागेट फास्टर देन साउड यह बहुत इंटरेस्टिंग चीज यह ल लोगो पहले लाइट दिखाय दिता है उसके बाद उसका साउंड सुनाई देता है तो हम लोग पहले सोचते थे हैं कि दोनों चीज अलग-अलग य। हो रहा है इसलिए हम लोग को अलग-य। पर दिखाया है और आक पर सुनाय देते लिजिता पर अशान और the speed of light and sound tells us the light propagates very fast as compared to sound the speed of sound in air nearly 330 meter per second okay the speed of light in vacuum as is as high as nearly three lakh kilometer per second light thus propagates nearly a million time faster than sound hence when lightning and thunder occurs together the flash of light reaches us in particular particular zero time okay the sound of the thunder however takes a few seconds to reach us so we therefore hear the thunder a little after okay seeing the flashlight do you know the human ear has a special special features this is the property of perception of hearing that means sorry perception of hearing to make a lot of the sun to have a one-tenth second that will stay at the point one second that will stay at the time interval के बीच में कोई साउंड आ गया तो हम लोग को उसका जो मतलब अलग-अलग करके सुना ही नहीं देगा एक कॉंटिनुवास हम लोगो सुना ही देगा एक परसेंट के परसिप्शन परसेस्टन ऑफ हीरिंग नेक्स्ट क्या है एंपीचुड टाइम प्रियर्ड एंड फ्रिक् इहां पे देखो ये जो पूरा दिस्टेंस है मतलब यां मिडल पोजीसन से अजट जाडा है और इधर भी जाडा है यह यह पुड़ा पूजीसन को हम आख पूरा एंफूल थीस्टैन्स है उसको हम अपिछुट काता है तके यह पर देखो किया है थास्ट भी किन से डिपफेटिंग बॉड वारिटिंग बटी वाइटिंग मतलब कोई विय का दो ऐसे यह एसे रहा है पेंडूलम की तरह तो मतलब वो ऀडिरक्शन यह दोनो डिरीक्शन में कुछ डि in fixed time interval मतलब एक यहां से लेकर यहां तक एक fixed time में हो जारा है तो उसको हम लोग बोलते हैं कि one complete cycle को बोलते हैं कि time period जितना time में वो complete कर रहा है that is called a time frequency is frequency is nothing but the one by time period that means one by time period means एक second बे एक second में कितना cycle वो complete कर रहा है देखो उसको कहा जा जाता है कि frequency the vibrating body completes a fixed number of cycle of vibration in one second मतलब किसी भी बोलते हैं किसी भी बोलते हैं महलो की एक second में वो दस मतलब cycles complete कर रहा है तो उसका frequency क्या है दस ठीक है in one second one second में कितना जो complete cycle कर रहा है वो that is good okay so relation क्या है frequencies one by time period okay the amplitude of of a vibrating can be measured by the unit of distance जो amplitude of distance की में होते है ठीक है जो टाइम प्रियोड है जो टाइम प्रियोड है उसका एसा उनिट का सेकंड और frequency का एसा उनिट का हाच यहां पर कुछ चीज दिया गया है since frequency because number of vibration vibration completed by time taken so you can say that hard that means frequency is one by second period okay next is the loudness and pitch of a second loudness मतलब जो टाइम एंड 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 जादा है और जिसका है कभी कभी decibel भी हम लोग यूज करते हैं जहां पर एक डेसीवल एक डेसीवल इकल्स तो वन बाइटेन बेल ओके यहां पर कुछ चीज का हम लोगों को sound का जो measurement है वो दिया गया है normal breathing का कितना decibel है 10 decibel soft whispering का 30 decibel normal conversation का क्या है 60 decibel average factory noise क्या है 80 decibel large orchestra क्या है 98 decibel और airplanes का 150 decibel ओके सो यह सब कुछ है यहां पर इंट्रेस्टिंग सा activities है जो तुम लोग कर सकते हो जो cycle जो है ना cycle को strand करके उसका जो एक wheel है वो घुमाँ ठीक है पिछे का wheel जो है वो घुमाँ और एक मालों की कोई सब्सक्राइब मेंटल का एक स्टीक लेकर उस जो स्पोक्स होते हैं साइकल का उसमें टाच करके रखो ठीक है जब यह जो विल है वो speed मतलब जल्दी बहुत स्पीट से घुम रहा है तो इसका जो पीच हो जादा है और जब धीर धीर घुम रहा है तो इसका जो पीछे वो कम है ठीक है इन देकेस ऑफ एक चीज है कि कोई फीचीज भाइब्रेशन होने से साउंड प्रड्यूस हो रहा है ही हम लोग को मतलब हम लोग जाने वह साउंड प्रोपागेट करके हमारे जो याड है उसमें हीट कर रहा है तो हम लोग को सुना ही देता है पर क्या हम लोग सभी साउंड को सुनते हैं ऐसा नहीं एक साटन लेवल के ऊपर एक साटन डेसीवल के ऊपर जो साउंड है उसको भी हम लोग सुन सकते हैं उसके नीचे साउंड को नहीं सुन सकते ठीक है यह हम लोग कैसे कर सकते हैं जो ड्रॉम है उस ड्रॉम को उसका frequency of sound for human beings extends from about 20 Hertz to 20 kilohertz बतलब 20 Hertz 20 kilohertz के बीच में जो sound है वो हम लोग उस frequency का sound है वो हम लोगो सुनाई देता है उसके उपर का sound हम लोगो नहीं सुनाई देता है उसका नीचे का sound भी अमलोगो को नहीं सुनाई देता है व्यार्ट साउच्छ आर काल इन इनफ्रासॉनिक sound are sounds are inodible to us sounds of frequencies higher than यहां पे डेको 20 kilohertz का frequencies below 20 20 hertz cannot be detected by human ear to be 20 hertz का below का जो sound है यह इन्फ्रासॉनिक sound or sound of frequencies higher than 20 kilohertz are called ultrasonic sound or ultrasound they are again inodible to normal human ear okay यहां पे कुछ do you know है wheels and elephants produces sound in infrasonic range it is also observed that some animals get disturbed before an earthquake ठीक आर्थक होने के पहले कुछ animal का activity अगर हम लोग अबसर्फ करेंगे तो देख सकते हैं कि उस animal को लगता हम लोग को लगे का कुछ animal को पहले से पता लग गया है कि आर्थ को एगाने वला है ठीक है तो हम लोग हो जाता है ठीक है इसकी वजह से वह जो मतलब एक्टिविटीज हो जाता ही इसको देखके हम लोग पता लगा सकते हैं कि आर्थ को एगाने वला है ठीक है तो आर्थ को एक का जो साउंड है वो भी ही फ्रिक्वेंसी विसल विच डॉक्ष कैने हीर बट हीमन कन नॉट ओके नाव इड़ेस यूजव अल्टरसोनिक साउंड मेडिकल पार्पस में भी उस होता है ठीक है यहां पर मिनोईज और म्यूजिक यहां पर हजो जितना तरह का साउंड प्रदूस होडा है सभी को सुनने में अच्छे नहीं लगते है पर जो म्यूजिक है वो दाट इस ब्लेजन तो यहां पर वी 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 काल अल्साच अन्प्लेजन साउंड अज नॉज़ें तरन्स आट नॉज़ेंस आर दू आट वीविविविविविविशन पादा होता है पर इरेगुलार और नोन लाटिन वर्ड नुई सा ओके इंप्लाइं एंप्लाइं एंप्लेजन साउंड वाल्ड ऑप साउंड इस नॉट आल बैर सभी बुरे नहीं है ठीक है यहां पर मांडो की लदा मंगेशकर का जो गाना है या सोनु निगम का जो गाना है रवी शंकर का जो सितार है उस वी रहा है यह रिगूलर फैप्र संजो रहा है उसकी वाजा से सांड परिदा यह थाप्रियोट यह काल्ड़ मुजिगल सांड आए टो इस पंग को मुजिकल सांड क्याते हैं फ्लूट का सांड क्य तो गे तो प्रीजिक ऑम टोट कीसे बड़े होता है रेगुलार और पिव इ the quality of quality or timbre of a sound is that characteristics which enables us to distinguish one sound from another even if they have the same pitch and loudness okay the sound which is more pleasant is said to be rich quality that is music is pleasant here and is of rich quality noise is unpleasant or to hear okay to noise kya unpleasant hai to uska quality rich nahi hai next is the noise pollution so air pollution hum log water pollution hum log dekha htikha to here be noise ki wajay se pollution ho saktay hai to hum log yeh so sate ki noise ki wajay se kya se pollution ho tate noise ki wajay se kisiv animals ka kisiv living objects ka joh hai wak mental disturbance ho saktay agar ham log bhoat zore sound ki bich mein thodi dher kharer raha hai to humka dil ka dora joh hai na us woh bhar saktay hai joh high pressure ka present hai usko utna jor sound be jana allowed hi nahi hai htikha so noise pollution kya se hota the disturbance and disturbance produces in our environment by the presence of excessive or undesirable loud sounds of various kinds of kinds and forms is referred to as noise pollution htikha to source of noise pollution kya hai the use of various types of appliance and gadgets in in homes such as mixture grinder vacuum cleaner lawn mover ok television set music system at high volume often creates noise to that tv hum log dekha hai hai television hum log dekha hai busko sound agar hum log hundred me kar dhenge na to hum log ko dekke maja nahi aega so that is called the noise kya kiwa unpleasant sound hai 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 street noise traffic noise public transport playground shopping malls and marketplace loudspeaker in social function bahut loudspeaker am log use ka teper wo that is unpleasant sound wo noise pollution pae da kata ish liye police police local police say ek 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 certain level tak sound allowed hodha uske uske upar jahe to that is illegal ok use karne illegal hai small factories large manufacturing units of construction equipment often causes unpresent sound of high loudness level it is because of um they often use large number of machines ok there are also lots of other sources of noise pollution that should not be ignored noise coming from uh dripping trap okay drinking of of clocks and uh coolers etc effect of noise pollution uh on health so yaha hai hai kya kya kabham loko noise pollution sa ham loko jayse ham loko discuss kiya hai blood pressure increase ho sakta hai anxiety burst akta hai frustration ham loko sakta hai the most immediate effect uh is the uh deterioration uh deterioration of mental health continuous noise can create panic the affected person may become jumpy and in her or his frustration level may increase it may also result in lack of uh concentration of mind okay noise pollution also affects human heart it may also cause uh lack of sleep hypertension and nervousness anxiety decrease in ability to uh memorize okay and extreme emotional behavior noise pollution may lead to hearing a impart impairment okay on a short term basis noise pollution can cause temporary deafness okay um log uh canka joe ham loko joe er ka joe capacity he wo b decrease ho sakta if noise pollution continues over a long period of time the person make a temper permanent damage in our eyes ears okay measure to limit measures to limit the noise pollution in this age of technological um advancement it is very difficult to come completely eliminate now all noises however we must do our best to reduce the reduce the reduce the intensity of noise and thus help to minimize the harmful effect for this silencing device need to be installed in aircraft engine yeah plane key engine se bhoot noize at it so you have a quick modern technology same silencer hum loko lagana chahiye transport vehicles may industrial machines may home appliance may avi joe nowadays joe car is manufactured with bikes manufacturer hater horea silencer it's not a bit of high technology silencer modern silence on a sound both the cum horror ticket and we also need to restrict the use of loudspeaker and amplifier in public places okay public places may ya Narcigum hospital ke aspa some logo loudspeaker आरिया एम्लिफियर आम लोगो यूज़ी करना चाहिए इफरे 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 इंडेस्ट्रिया इन तरफ्रेटर ने इन वस्ट बी या शेट अपर आधे व्यूनि आखीर वहां प्री बहुत इंपर्टें as far as possible hearing impairment okay तो हम लोग को जो सुनाई में जो प्रोब्लेम होता है जडिस कॉल दाहिए इंपर्डमेंट करते हैं ठीके वह अगर हम लोग सीख लेंगे ना तो हम लोग ना तो कॉमुनिकेट जो में जो इसका प्रॉब्लेम है वह कॉमुनिकेट कर सकते हैं ठीके तो कि कुछळ से हाथ का का जैसे की ऐसे हैं से भी हैं से सीज्ट है और आप को सिमबाखें करते हैं यहां पर एक चीज हम लोग देखेंगे कुछ कुछ पर्सन से यूज करते हैं कान में एक हेड़फोन की तरह ठीक है that is called the hearing aid क्या करता है जो atmospheric sound है वो उसका अलग से microphone होते हैं microphone से catch करते हैं वो sound क्या होते electrical signal में convert होते हैं और electrical signal क्या होता है उस signal का amplifier से signal amplify होके फिर से जो हमाड़ा यार में जो जाता है तो हम लोग क्या आता है जो atmospheric sound है वह उसका एक amplified version हम लोग को सुनाई जेता है तो जिसका hearing problem है वह यह चीज़ करके अच्छी तरह से सुन सकते हैं ठीक है so that's it for today's video आज हम लोग पूरा चैप्टर है उसका पूरा चैप्टर हम लोग खतम कर चुके है नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसका जो आप exercise portion है वह हम लोग खतम करने बाने है so that's it for today's video guys if you like this video then like the video and share it with your friends and those who are new in this time please subscribe the channel and hit the bell icon मिलते हैं ले वीडियो में तब तक के लिए टाटा एंड गुद बाई